Hey friends, welcome और welcome back to my new video. तो आज मैं आप लोगों को बताने वाली हूँ बहुत ही सिंपल सोबर मेकअप। ये देखिए जिस तरीके से ये जो मैंने आज का मेकअप किया है बहुत ही सिंपल मेकअप है। इसे आप पार्टीज़ में भी कर सकते हैं, इसे आप नॉर्मल भी कर सकते हैं। ये जस्ट ब्राउन लुक मेकअप है और मैंने पूरा ब्राउन ब्राउन रखने का रखने की कोशिश की है कि पूरा brown look makeup, nude makeup हो और बहुत ओवर भी ना लगे और सेटल मेकअप लगे। तो मैंने बहुत ही सेटल मेकअप किया है आज, बहुत ही सिंपल सा मेकअप किया है मैंने आज। तो मैं यही आपको बताने वाली हूँ कि सिंपल मेकअप कैसे करना है, मैंने क्या क्या प्रोडक्ट यूज़ किए हैं, वो सारी चीज़ें आपको वीडियोज़ में वीडियो में बताऊंगी। मैंने सारे प्रोडक्ट जो भी यूज़ किए हैं वो अंडर टू हंड्रेड रुपीज़ के ही यूज़ किए हैं, उससे ऊपर के कोई भी प्रोडक्ट मैंने यूज़ नहीं किए हैं। तो without any do let's jump to the video.
तो फ्रेंड्स, मैंने अपनी स्किन को अच्छे से पैम्पर कर लिया है। मैंने पहले फेस वॉश किया, उसके बाद टोनर यूज़ किया है, टोनर के बाद मैंने सीरम लगाया, then moisturiser लगाया है एंड उसके बाद सनस्क्रीन लगाना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो आप सनस्क्रीन भी ज़रूर लगाएं जिससे आपका जो फेस है उस पर डायरेक्ट आपका मेकअप प्रोडक्ट का बिल्कुल डायरेक्ट असर ना करे। तो बेस्ट है कि आप सनस्क्रीन भी यूज़ करें। Then उसके बाद मैंने प्राइमर लिया है, एन वाई एफ का प्राइमर है और सॉरी एन वाई बे का प्राइमर है और ये प्राइमर बहुत ही लाइट वेट प्राइमर है, तो ये मुझे काफ़ी अच्छा लगता है। लाइक इनसाइट का प्राइमर है, सेम उसी टाइप का इसका फॉर्मूला है, तो ये मुझे बहुत अच्छा लगता है। तो मैंने अभी पूरे फेस पे अच्छे से प्राइमर अप्लाई किया है और आपके जहाँ ओपन पोर्स जहाँ पे ज़्यादा है तो वहाँ पे आप अच्छे से अप्लाई करें तो आपका फेस एकदम स्मूथ हो जाएगा। देखिए मेरा फेस बिल्कुल भी चिपचिपा नहीं है ये और एकदम स्मूथ है, तो ये मुझे काफ़ी अच्छा लगा ये प्राइमर। देन उसके बाद ये करेक्टर के बारे में तो शायद आपने पहले मेरे इसके पहले वाले वीडियो में ज़रूर देखा होगा। ये मुझे बहुत ही गंदा आ, मिला था और इसका रिटर्न भी कर दिया था मैंने और रिटर्न का अमाउंट भी आ गया, बट कोई इसे लेने ही नहीं आया आज तक। तो ये मेरे पास पड़ा है, तो मैंने सोचा क्यों ना फिर मैं इसको अप्लाई करके और आप लोगों को यूज़ करके बताऊं कि इसका क्या यूज़, मतलब इसका यूज़ कैसे हो रहा है मुझे। तो that's why मैंने ये यूज़ किया। और तो ये मैं लगाने पे थी, एक तो ये बहुत ज़्यादा लिक्विड है, हद से ज़्यादा लिक्विड है, मतलब इसको लगाने के बाद मुझे ऐसा लग रहा है मैंने फेस पे ऑयल लगा लिया है, तो बहुत ही अजीब सा लग रहा है ये। मतलब इससे कुछ भी आप अगर अपने डार्क सर्कल्स हाइड करना चाहते हैं या अगर आप अपने पिगमेंटेशंस को लाइट करना चाहते हैं या हाइड करना चाहते हैं तो इससे कुछ भी नहीं होने वाला है। तो ये तो बिल्कुल भी वेस्ट ऑफ मनी है, तो ये तो आप बिल्कुल भी कोई परचेस करना ही मत। इसको लगाने के बाद मुझे कहीं से कहीं तक कुछ भी समझ में नहीं आ रहा, मुझे ऐसा लग रहा है जस्ट मैं ऑयल लगा रही हूँ बस फेस पे। सो ये मैंने अप्लाई किया है फिर भी, तो मैंने बोला चलो अप्लाई करके तो देखते हैं क्या जाता है। और इसे मैंने अपने जितने भी हल्के हल्के डार्क एरियाज़ थे वहाँ वहाँ अप्लाई किया और देन उसके बाद हल्का सा स्मज आउट किया। तो देन उसके बाद मैं लगा रही हूँ कंसीलर, और ये मुझे काफ़ी पसंद है ये कंसीलर, तो बस मैं यही वाला कंसीलर लगा रही हूँ। मैं बस अपनी अंडर आई पे लगाऊंगी और जहाँ जहाँ मेरे थोड़े डार्क एरियाज़ हैं बस मैं वहाँ वहाँ पे लगाऊंगी। और इसको अच्छे से अपनी फिंगर की हेल्प से ही मैं इसे अच्छे से अप्लाई करने वाली हूँ। कंसीलर क्या होता है, एक्चुअली कंसीलर लगाना चाहिए हमेशा। कंसीलर से क्या होता है, जितने भी हमारे डार्क एरियाज़ होते हैं वो अच्छे से कवर हो जाते हैं और थोड़ा सा एक मेकअप फ्लोलेस दिखता है। देन उसके बाद मैं NY Bae का ही फाउंडेशन यूज़ कर रही हूँ और ये काफ़ी मेरे शेड से थोड़ा एक शेड लाइट लग रहा है मुझे। इस मतलब इसकी जो फार्मूला है इसका जो, वो तो मुझे काफ़ी अच्छा लगा। थोड़ा सा थिक भी है ये और अच्छा भी है। देखते हैं लगाने के बाद ये कैसा लगता है। तो अभी तक मैंने इसे अप्लाई तो एक बार भी नहीं किया है। अभी मैं फेस पे फर्स्ट टाइम अप्लाई कर रही हूँ इसे और इसे टैप टैप करके मैं इसे अपने फेस पे अच्छे से लगा लूँगी। जा रहा है कि ड्यूई ड्रॉप है, तो देखते हैं ये क्या इसका फॉर्मूला है, कैसे लाइट वेट है काफ़ी और कंफर्टेबल ऑन स्किन है, तो प्रोवाइडिंग फुल कवरेज। ये तो ऐसा बोल रहे हैं कि फुल कवरेज देता है, बट मुझे लग नहीं रहा कि ये फुल कवरेज देगा। नेचुरली ड्यूई फिनिश देता है। तो इसको अप्लाई करने के बाद देखते हैं, मुझे ऐसा लग रहा है कि शायद मुझे ये उतना मज़ा नहीं आने वाला है। सो, मैं चलो पहले मैं फिंगर से इसको अच्छे से वो कर लिया, अब मैं ब्यूटी ब्लेंडर से इसको अप्लाई अच्छे से स्मर्ज आउट करती हूँ कि ये पूरे में अच्छे से स्मर्ज हो जाए, क्योंकि ब्यूटी ब्लेंडर मुझे बहुत पसंद आता है। बिकॉज़ ब्यूटी ब्लेंडर से जो फिनिशिंग आती है ना फाउंडेशन की, एक अलग ही मज़ा आता है उसके साथ उसके साथ। मुझे ब्रश के साथ भी करा है कई बार मैंने, पर पता नहीं क्यों मुझे ब्रश से ज़्यादा मज़ा नहीं आता है, मुझे ब्यूटी ब्लेंडर ज़्यादा अच्छा लगता है। तो मैंने दोबारा एक और को, एक और कोट अप्लाई किया है फाउंडेशन का, क्योंकि मुझे ज़्यादा मज़ा नहीं आ रहा था, इसने कोई इतनी अच्छी मुझे कवरेज नहीं दी थी, इसकी बहुत ही मीडियम कवरेज है। तो मैंने सेकंड कोट भी अप्लाई किया है फेस पे, तो थोड़ा सा शायद अच्छा लगेगा ये। बाकी नॉर्मल अगर आपको नॉर्मल कहीं आप ऐसी जा रहे हैं छोटे मोटे फंक्शन में या कुछ, और बहुत अच्छा आपको एकदम हाई कवरेज की ज़रूरत नहीं है, तो आप एक कोट भी यूज़ करेंगे तो इनफ है और मतलब ठीक लगेगा। तो मुझे इतना बेकार तो नहीं लगा, ठीक लगा मुझे कोई। तो मैंने इसे अच्छे से अभी पूरे फेस पे अप्लाई कर लिया है ब्यूटी ब्लेंडर की मदद से। वैसे अगर आपको अच्छी फिनिशिंग चाहिए और अच्छा कवरेज चाहिए, हाई कवरेज चाहिए, तो फिटमी का फाउंडेशन काफ़ी अच्छा लगता है मुझे, तो वो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। थोड़ा सा कॉस्टली पड़ता है बट अच्छा है, वो मुझे काफ़ी अच्छा लगता है। तो फुल कवरेज देता है वो और उसकी फिनिशिंग काफ़ी अच्छी है, तो आप वो भी यूज़ कर सकते हैं। देन उसके बाद मैंने ये लैक्मे का फेस पाउडर अप्लाई किया है और ये मेरी शेड से एक शेड थोड़ा सा डार्क आया है, बट मैंने सोचा चलो ठीक है, अब कौन इसे रिटर्न करे, तो ठीक है मैं ये यूज़ करती हूँ। वैसे मुझे मैक का बनाना शेड काफ़ी पसंद आता है, वो बहुत ही प्यारा शेड है, बहुत ही प्यारा शेड है, तो वो मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आता है। तो बट हर बार मैं सोचती हूँ कि वही वही कितनी बार दिखाऊँ, तो मैं इस बार इसलिए मैंने सोचा कि आपको मा ये दिखाती हूँ। और ये मैंने अभी Under 200 में यही वाला प्रोडक्ट मुझे लैक्मे का मिला, इससे अच्छा तो मुझे कोई और मिल नहीं रहा था, तो फिर मैंने यही लिया, बट मुझे अच्छा लगा ये। वैसे तो इसकी एम आर पी 270 है, बट ये मुझे टू Under 200 में मिल गया था, कुछ ऑफ़र वगैरह भी चल रहा था पर्पल पे, तो ये मैंने पर्पल से लिया था, तो मुझे अच्छा अच्छा खासा ऑफ़र मिल गया था। और इसे मैंने अपने पूरे फेस पे अप्लाई किया है, तो ये काफ़ी अच्छे से अप्लाई हो गया है। अभी मैंने एक आपको इससे पहले वाले वीडियो में देखा होगा कि मैंने वाइट NY Bae का वाइट पाउडर जो ट्रांसलूट पाउडर, ट्रांसल्यूशन पाउडर होता है वो भी मैंने मंगाया था, लूज़ पाउडर, तो ये वही वाला पाउडर। तो मैंने सोचा कि क्यों ना एक बार इसको भी ट्राई करके देखूँ थोड़ा सा। आ, उसके बाद मैंने मास्क का आई पैलेट लिया है और ये आई पैलेट मुझे बहुत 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 ज़्यादा पसंद आया था, बहुत ही ज़्यादा है, बहुत ही ब्यूटीफुल है। तो इससे मैं अपना पहले आई मेकअप करूँगी। तो मैंने ये आई मेकअप के लिए मैंने लाइट शेड लिया है और इसे मैं अपनी आईलिड के ऊपर वाले पोर्शन पे लगाने वाली हूँ। आईब्रो से जो नीचे वाला थोड़ा पोर्शन होता है ना, वहाँ पे मैं इसे अप्लाई करूँगी, because मेरी आईज़ हुडेड आईज़ है, तो अगर मैं नीचे से लगाती हूँ ना तो मैं आँख खोलती हूँ तो कुछ दिखता ही नहीं है। तो इसलिए मैं क्या करती हूँ, थोड़ा सा ऊपर से लगाती हूँ जिसमें कुछ दिखे तो कि मैंने कुछ लगाया है। तो मैंने लाइट शेड ऊपर ऊपर अप्लाई किया था दोनों आइज़ पे, देन उसके बाद मैंने थोड़ा सा डार्क शेड लिया है ये, उसके बाद ये मैं इसे अपने आईलिड पे लगाने वाली हूँ। आईलिड से थोड़ा सा ऊपर हल्का क्रीज लाइन पे जिसे बोलते हैं, तो इसे क्रीज लाइन पे मैंने अप्लाई किया है। हाँ, उसके बाद मैंने डार्क शेड लेके इसको आईलिड पे अपना कवर किया है, अब पूरी आईलिड पे अच्छे से स्मज आउट किया है। और जितने भी आपके ये जो जितने भी आई शेडोज़ होते हैं ना, अगर आप इसे जितना ज़्यादा अच्छे से स्मज आउट करेंगे ना तो ये उतना अच्छा आ, मतलब इफ़ेक्ट देते हैं, उतने अच्छे से दिखते हैं, आपकी आईज़ बहुत फ्लोलेस फ्लोरेस दिखेगी। तो इसको स्मज आउट बहुत अच्छे से करिए, जितने अच्छे से स्मज आउट करेंगे उतना अच्छा लगेगा। ये लाइक कॉपर टाइप का एक कलर है, दैट मैंने ये वाला एक कलर पिक किया है और मैं इसे अपने आईलिड पे अप्लाई करने वाली हूँ। तो इसको अपने आईलिड पे अप्लाई करिए अच्छे से और इसको अच्छे से स्मज करिए थोड़ा, तो ये बहुत अच्छा सा शाइन दे रहा था, ये बहुत ही प्यारा लग रहा था। तो इससे आईज़ एकदम से बहुत अच्छी पॉपअप कर रही थी। तो ये कैमरे पे शायद उतना अच्छा नहीं दिख रहा हो, लेकिन रियल में बहुत ही प्यारा लग रहा था आई मेकअप। बहुत ही मतलब नॉर्मल सा, न्यूड सा, और थोड़ा सा हाईलाइटेड भी हो रहा था और थोड़ा सा न्यूड टाइप भी दिख रहा था, तो मतलब एक सेटल लग रहा था बहुत ही। तो मुझे काफ़ी अच्छा लगा। मैंने थोड़े से कॉर्नर्स बनाने के लिए लाइट शेड से, ब्रश से ही हल्के हल्के से कॉर्नर टाइप शेड शेप बनाया आइज़ में, जिसमें थोड़ी सी आई मेरी लिफ्टेड दिखे।
देन उसी पैलेट से ही मैंने शिमर शेड उठाया है, लाइट हाइलाइटर शेड उठाया है लाइट वाला, और इसको अपनी आई कॉर्नर्स पे लगाने वाली हूँ। तो ये अच्छे से अपनी आई कॉर्नर्स पे लगा लिया है मैंने, बहुत ही लाइट लाइट सा लगाया है, ज़्यादा नहीं लगाया बिकॉज़ ऑफ मैं लाइट मेकअप न्यूड मेकअप चाह रही थी, मतलब ऐसा कि नो मेकअप मेकअप लुक भी कह सकते हैं इसे, तो बस वही वाला मेकअप मैं कर रही थी। तो मैंने बहुत ही लाइट लाइट सा दोनों आइज़ पे अपने आइज़ कॉर्नर्स पे लगाया इसे, काफ़ी अच्छा लग रहा था। और उसके बाद ये जो डार्क ब्राउन शेड था, मैंने वाला ये पिक किया डार्क ब्राउन, और इसी से अपनी आईब्रो को फिल किया। तो पहले मैंने कॉर्नर्स लास्ट का मतलब मिडिल पोर्शन से फिल करना स्टार्ट किया, देन उसी ब्रश में जितना भी प्रोडक्ट बचा था उसी से मैंने अपनी आगे वाली जो आईब्रो है उसको फिल किया था। तो डार्क शेड है, डार्क ब्राउन शेड था, तो ये काफ़ी अच्छे से आ, मेरे आईब्रो के साथ जा रहा था, क्योंकि मेरे आईब्रो थोड़ी सी लाइट है तो ब्राउन शेड उस पर अच्छा जाता है। मैं आ, कभी भी ब्लैक यूज़ नहीं करती हूँ, ब्लैक थोड़ा सा ओवर लगता है बहुत, तो ब्राउन शेड अच्छा लगता है। डार्क ब्राउन आप अप्लाई करेंगे तो अच्छा लगेगा, तो मैंने वही अप्लाई किया है। तो अभी देखिए आईब्रो हाईलाइट हो रही है अच्छे से, और आप थोड़ा सा मेकअप आईब्रो जब तक फिल नहीं करो जब तक मेकअप में उतना मज़ा नहीं आता, तो आईब्रो फिल करना बहुत कंपलसरी है, तो आ, आप लोग आईब्रो ज़रूर फिल किया करो। एक ही पैलेट से देखिए कितनी सारी चीज़ें हो रही हैं, मतलब एक ही पैलेट से आप पूरा मेकअप भी कर सकते हैं बहुत अच्छे से। थोड़ी सी मुझे डार्क लग रही थी तो मैंने थोड़ा सा ब्रश लिया जिसमें जो प्रोडक्ट पाउडर था, तो बस उसी को मैंने थोड़ा हल्का हल्का अपने उस पर कर लिया, जिसमें थोड़ा सा लाइट सा लगे, एकदम से बहुत ज़्यादा डार्क ना लगे। देन उसी पैलेट से ही मैंने एक लाइट शेड लिया है, और ये स्किन टाइप शेड है, थोड़ा सा स्किन से डार्क शेड सा हल्का था, एंड उसी को मैंने अपने कॉन्टोर के लिए यूज़ किया है, और उसी से मैं हल्का हल्का कॉन्टोर कर रही हूँ, बहुत ज़्यादा डार्क कॉन्टोर नहीं कर रही हूँ, लाइट लाइट ही कॉन्टोर कर रही हूँ, जिसमें थोड़ा अच्छा दिखे सेटल सा, तो बस उसी को मैंने पिक करके और उसी से कॉन्टोर किया। आप कॉन्टोर अच्छे से करेंगे ना तो आपका फेस काफ़ी अच्छा दिखेगा, थोड़ा सा आपका फेस शेप में दिखने लगता है, और कॉन्टोर से थोड़ा सा एक शेप में फेस आ जाता है तो अच्छा भी लगता है, अपने आप में अच्छा लगता है। और मेकअप एक अच्छा, मतलब एक फेस का जो मेकअप है वो अट्रैक्टिव दिखता है, लगता है कि शेप में कुछ किया हुआ है, मेकअप किया हुआ है। तो मुझे कॉन्टोर करना काफ़ी पसंद है, वैसे भी थोड़ा सा मेरा फेस ब्रॉड है <laughs> तो मुझे ऐसा लगता है कि कॉन्टोर कर लो तो अच्छा लगता है, तो मैं कॉन्टोर ज़रूर करती हूँ। कुछ करूँ ना, अगर सिंपल सा भी मुझे मेकअप करना होता है तो मैं कॉन्टोर करती हूँ, लिप ग्लॉस लगाती हूँ एंड बस सिंपल हो गया। थोड़ा सा आप अपर अपर आइज़ पे थोड़ा सा आप अपना काजल अप्लाई कर लीजिए, तो बस उतने में भी काफ़ी अच्छा लगने लगता है मेकअप। तो बस ये सिंपल सा ही मेकअप मैं करती हूँ। अगर जैसे नॉर्मली मुझे कहीं मार्केट वार्केट जाना है या कहीं जाना है तो इतना उसके लिए भी इतना ठीक लगता है। एंड मैंने उसके बाद अपनी नोज़ को भी कॉन्टूर किया थोड़ा सा, और उसी पैलेट से ही वही शेड्स मैंने पिक करती जा रही हूँ मैं, और उसी शेड से ही मैं अपनी नोज़ को, अपने फोरहेड को और अपने चिक्स को, चिक्स और नीचे चिक्स के जो नीचे वाला एरिया होता है उसको पूरा कॉन्टूर करती हूँ। तो मैंने सेम सेम पैलेट से ही सारे प्रोडक्ट ले लेके और वो यूज़ किया है। अब मैंने मेरे पास एक पिंक कलर का लिप ग्लॉस है, NY Bae से ही मैंने परचेज़ किया था। इससे पहले वाले वीडियो में आपको मेरी सारे प्रोडक्ट की डिटेल्स मिल जाएगी, तो आप उस वीडियो को जाके देखिए। मैं डिस्क्रिप्शन ऊपर, सॉरी मैं ऊपर आई बटन में भी इसकी लिंक लगा दूँगी, तो आप वहाँ पे देखिएगा। मैंने वही वाला लिप ग्लॉ लिप ग्लॉस glitter के नाम से आता है, लिप ग्लॉस है ये, और NY Bae का ही ये पिंक शेड है ये, तो मैंने बस यही वाला अप्लाई किया है हल्का हल्का, क्योंकि because of मैंने मंगाया ही नहीं था कोई भी
अभी ब्लशर मैंने मंगवाया ही नहीं था, तो बस मैं यही ट्राई कर रही थी। इससे ये भी काफ़ी अच्छा है और मुझे काफ़ी अच्छा लगा इसको लगाने के बाद।
और मैंने उसी मास्क के ही पैलेट से मैंने एक लाइक गोल्डन टाइप का एक शेड था और मैंने बस उसे पिक किया है और उसी से ही मैंने उसे अपना हाईलाइट किया है, अपनी नोज़ को हाईलाइट किया है, चिक को हाईलाइट किया है, थोड़ा सा फोरहेड पे और लिप्स पे भी हाईलाइट किया है। बट ये है ना थोड़ा चिपक रहा है बहुत ज़्यादा, मतलब मेरे गालों पे जाके ना एकदम से स्टिक सा हो गया है, तो बहुत मुझे इसे ब्लेंड करने में काफ़ी ज़्यादा मेहनत लगी। तो मुझे थोड़ा सा ऐसा लग रहा था कि ओवर लग रहा है, तो मैंने ब्यूटी ब्लेंडर से थोड़ा थोड़ा उसको स्मज आउट किया कि वो थोड़ा सा लाइट हो जाए। एकदम से वो चिपक सा गया ऐसा लग रहा है। तो उसके बाद मैंने क्या किया, हल्का सा कॉम्पैक्ट पाउडर लेके और एक बार थोड़ा सा उसके ऊपर डस्ट आउट कर दिया, हल्का सा, बहुत ही हल्का हल्का सा, जिसमें मुझे थोड़ा सा आ, मतलब ऐसे चिपका चिपका सा लग रहा था, अजीब लग रहा था। तो मैंने सोचा कि एक बार थोड़ा सा हल्का सा कॉम्पैक्ट से डस्ट आउट कर दूँ तो वो थोड़ा सा लाइट शेड भी हो जाएगा और थोड़ा ठीक दिखेगा। तो बस मैंने हल्का सा डस्ट आउट किया है। देन उसके बाद मैंने ये NY Bae का सेटिंग स्प्रे लिया है और पता नहीं मैंने अभी तक यूज़ तो किया नहीं है, तो देखते हैं कैसा है। ड्यूई फिनिश तो बोल रहा है कि ये देता है, बट इसकी स्मेल बहुत ज़्यादा हाई है, बहुत मतलब बहुत अजीब सी स्मेल है और बहुत तेज़ स्मेल है। लाइक ऐसा लग रहा है कि मैं कोई परफ्यूम लगा रही हूँ, तो बहुत अजीब सा लगा। और मुझे थोड़ा आंखों में भी अजीब सा लगने लगा था, हल्का हल्का मेरी आंखों की तरफ चला गया था, तो बहुत अजीब सा ही लग रहा था। पता नहीं कैसा है, देखते हैं थोड़ा सा पाँच मिनट बाद समझ में आएगा कि ये कैसा है। तो बस वही मैंने यूज़ किया।
ठीक दिख रहा है वैसे, ग्लो कर रहा है फेस, तो बहुत ज़्यादा अच्छा कवरेज तो नहीं दे रहा, बट अच्छा है, मतलब मीडियम है, बहुत ज़्यादा अच्छा भी नहीं और बहुत ज़्यादा बुरा भी नहीं बोल सकती। तो मैंने एक नॉर्मल का, आ, काजल लिया है और मैं तो मैंने एक नॉर्मल सा काजल पिक किया है और इस काजल से मैं अपनी अपनी आइज़ के ऊपर वाले पोर्शन को भी पहले पूरा कवर करूँगी, देन उसके बाद हल्का सा नीचे लगाऊंगी। तो अभी मैंने एक आंख पे लगा लिया, आप देखो कितना फ़र्क दिख रहा है दोनों में। तो मैं दूसरी आँख आँख पे भी फिल करती हूँ पहले, एंड दोनों आँख पे मैंने ऊपर तो फिल कर लिया है। अब हल्का हल्का सा मैं उसी काजल से नीचे मेरी जितनी भी वाटर लाइन है, वाटर लाइन से नीचे मैं हल्का हल्का इसे हाफ पोर्शन में लगाऊंगी, पूरा नहीं लगाऊंगी बिकॉज़ मेरी आंख थोड़ी छोटी है तो पूरा लगाने के बाद वो बहुत अजीब सा लगता है। तो मैं कभी भी पूरा नहीं लगाती हूँ काजल, हमेशा हाफ काजल लगाती हूँ। हाफ काजल से थोड़ी आंखें ठीक दिखती है मेरी। तो मैंने बस हाफ काजल ही लगाया है, बहुत ही लाइट सा लगाया है, ज़्यादा डार्क नहीं किया है उसे, बहुत लाइट सा लगाया है। देन उसके बाद मैंने ये आ, उसका क्या बोलते हैं, ब्लू हेवन का लैशेस, ब्लू हेवन का मस्कारा लिया है और यही मैं मस्कारा, मेरे को काफ़ी अच्छा लगा ये मस्कारा। और एक तो जो इसकी जो टिप है वो बहुत ही अच्छी है, इसकी ब्रश जो है ब्रिसल्स भी बहुत छोटे छोटे से, जैसे मेरी लैशेस थोड़ी कम है तो इस पर काफ़ी अच्छे से वर्क करता है। तो ये मैंने इससे ही लगाया और मुझे काफ़ी अच्छा लगा। तो आप ये ज़रूर पिक कर सकते हैं, मैं इसे रिकमेंड करती हूँ। ब्लू हेवन का ये काफ़ी अच्छा है, लॉन्ग लास्टिंग तो नहीं है बट अच्छा है, मतलब चार पाँच घंटे के लिए तो अच्छा है। तो बस उसी से मैंने अपने लोअर लैशेस पे भी लगाया है और अपर लैशेस पे भी लगाया है, और उसकी जो कॉर्नर वाली टिप होती है उससे मैंने लोअर लैशेस को अप्लाई किया था हल्का हल्का। देन उसके बाद मैंने ये मार्स की ब्राउन शेड न्यूड लिपस्टिक थी मेरे पास, तो मैंने मैट लिपस्टिक है ये, और बस मैंने वही अप्लाई की है। ये न्यूड सी लिपस्टिक है तो अच्छी लगती है मुझे, तो इस मेकअप के साथ जा भी रही थी तो फिर मैंने यही वाली अप्लाई की और मुझे अच्छी लगी ये। मुझे थोड़ा सा इसमें ऐसा लग रहा है कि थोड़ा सा शाइन होना चाहिए, तो मैंने क्या किया कि मेरे पास ब्राउन कलर का ही रेने का लिप ग्लॉस पड़ा, तो मैंने हल्का सा उसके ऊपर ये लिप ग्लॉस अप्लाई करा, तो थोड़ा सा एक पॉपअप सा हो गया लिप्स पे और काफ़ी अच्छा लगने लगा था। थोड़ा सा जो मेरी लिपस्टिक है वो थोड़ी सी अच्छी दिख रही थी। एंड मैंने एक ये वाले इयररिंग्स लिए थे, मेरे पास रखे हुए थे ये वाले।
फ्रेंड्स ये रहा मेरा फाइनल लुक।
तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट ज़रूर करें और वीडियो में नए हो तो वीडियो को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिए। नीचे रेड कलर का बटन दिख रहा होगा, उसे प्रेस करिए और बेल आइकॉन को प्रेस करिए, जिसमें आपको मेरे सारे वीडियोस के नोटिफिकेशंस मिलते रहें। और इसी तरीके से और भी अच्छे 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 वीडियोस आप लोगों के लिए लाती रहूँगी। तो आपको आज का मेकअप कैसा लगा, मेरा पूरा makeuptutorial कैसा, प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। कमेंट करके आपके कमेंट से मुझे मोटिवेशन मिलता है और मुझे पता चलता है कि आप लोगों को मेरे वीडियोज़ पसंद आ रहे हैं या नहीं आ रहे हैं। तो प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर करिएगा और वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट, सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। बाय।